Hello friends, welcome back to my channel, दोस्तों फीस साथ सभी का सुवागा थे टेक्मीन का एक नहाँ वीडियो पे क्या दोस्तों आपके फोन पर इंटरनेट काम नहीं कर रहे है, आपके घर पर वाइफाई है बट वो वाइफाई तो सिगनल दिखा रहा है बट उससा कनेक्शन नहीं आ रहा है या आपके पास जो मुबाइल नेट है वो खतम हो गया है बट आपके पास बहुत सारा ऐसी इंपॉर्टन काम है जो आदे घंटे एक घंटे के अंदर खतम करना है तो आपके पास इंटरेट ना होने के कारण हो सकता है वो काम आपका ना हो और फ्यूचर में आप प्रॉब्लेम में पढ़ जाओ बट दोस्तों अगर मैं आप लोगों को ऐसे है एक ट्रीक बता दू जिसके चलते हैं आप आपका आसपास पर जितना भी ओपन वाइफाई नेट्वोक है वो सारे का पास बहुत जान के उसको आपके फोन के साथ करनेट कर सकते हो तो कैसा होगा हाँ दोस्तों आज इस वीडियो पर मैं एक से ही अप्लिकेशन के बारे में बताने वाले है जिस अप्लिकेशन को यूज करके आप आपका असपास पर जितने भी वाइफाई है वो सारे वाइफाई का पासवर्ट जान सकते हो इवेन उसको आपके फोन के साथ करनेट भी कर दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हूं और जरूर से जरूर कमेंट कर देना तो देखो दोस्तो इस application को कैसी use करना है क्या करना क्या नहीं करना है इसके लिए मैं लेके चलूँगा अपके mobile के screen पर वहाँ पर जाके मैं दिखाऊंगा बहुत ही simple application है कुछ जादा करना नहीं है बहुत simple सा काम है आप लोग भी इसको follow करोगे तो आपके phone पर आप किसी भी wifi का password को जानके उस wifi को अराम से use कर पाऊगे तो चलो चलते हैं अपने mobile के screen पर वहाँ पर हमें दिखा देता हूँ कि कैसे आप लोग इस application को use करके दूसरे का wifi को use कर सकते हो तो देखो दोस्तों यह जो application है इसका नाम है इंस्टब्रीच बाई डिगू तो इस application को आप playstores पर डाउनलोड कर लो उसके बाद जब आप इस application को open करोगे तब आपके सामने कुछ ऐसा page open होगा आप simply देख सकते हो कि यहाँ पे आपको कुछ wifi का नाम दिखाए दे रहा है जिसके side में green color का एक छोटा सा dot है तो आप देख रहें कि जो TP-Link वाला जो आपका wifi option ही यह open wifi ही है और यहाँ पे आप इसका password करोगे तो आप देख रहें इसके जो password ही हम लोगों को दिख रहे है तो यहाँ से आप इसका password जी उसको copy कर सकते हो आपका password जी वो copy हो जाएगा फिर उसके बाद आप लोग जो wifi है इसको आप आपके phone पे जहीं पे भी आपको दिखाएगा जब आपके phone पे जाओगे वहाँ पे आपको दिखाएगा कि यह जो available wifi है इसको आप current कर सकते हो बहुत ही simple सा चीज है कोई problem नहीं होने वाला है next दोस्तों मैं बोलूँगा कि यहाँ पे map का option है अब यह map का option क्या है देखो दोस्तों आप इस map पे बहुत ज़ादा कुछ dots देख पारे हो जहाँ पे कुछ green dot है जहाँ पे कुछ red dot है तो यह आप लोग देख पारे हो कि आपके आसपास में ऐसे बहुत सारे green dot और red dot आपको दिखाई दे रहा है तो देखो simple सा बात है कुछ नहीं करना है यह जितने भी green dot है आप अगर किसी भी red dot की उपर click करोगे तो आपको दिखाएगा यह जो wifi यह इसका नाम क्या है क्या नहीं है उसके बाद दोस्तों आप अगर यहाँ पे किसी और एक red dot पर click करोगे दिखाई देखाई देखाई रेरली वोक्स तो यह ओपन नहीं है अभी तो उसके बाद देखो यह भी रेरली वोक्स है आप उस पास जो wifi है उसको आपके phone से connect कर सकते हूँ यहाँ पे एक बाद आप लोगों को बता देता हूँ ऐसा नहीं कि आप आपके घर पे बैठे हो और 5 km दूरी पे कोई भी wifi का signal आपको दिखा रहा है और आप उसको connect करना चाह रहे हो connect नहीं हो रहा है फिर बोड़ोगे application गलत है application बेकार है यह application बहुत अच्छा आप 10 km 5 km दूरी का wifi को कभी आपके phone से connect नहीं कर सकते हो तो इसलिए दोस्तों आपके आज पास में जितने भी wifi का range आपके phone पे आ रहा है आपका wifi settings पे जाने के बाद दिखा रहा है आपको वो सारे wifi को आप connect कर सकते हो और उसी का password जो है वो आप लोग अराम से देख सकते हो तो यह जितने भी green dot है यह सारे को आप access कर सकते हो और जो red dot है इसको आप तभी के लिए access नहीं कर सकते हो इन future आप जब यह on हो जाएगा उसके बाद आप access कर सकते हो तो यह मेरे को काफी अच्छा लगा फिर दोस्तों VPN का जो बात है यह VPN का भी यह अधर आप use कर सकते हो बड़ इसके लिए आपको purchase करना पड़ेगा और उसके साथ यहाँ पे कुछ redeem points भी है जिसका option आप लोग यह देखे हो earn insta bridge point यहाँ पे click करके आप insta bridge का जो points से उसको earn कर सकते हो add देखने के बाद तो इसको आप यहाँ से देखो मैं add on कर दिया तो इस add के लिए मैं कुछ rewards points मेरे को मिलेगा तो देखो मैं 150 points reward मिल गया तो यह video देखने के लिए मेरे को मिला है daily check-in का भी 75 points मेरे को मिला है तो मैं जब चाहूँगा VPN purchase करने के लिए points को मैं redeem कर सकता हूँ इसके लिए मेरे को 650 points चाहिए तो मैं अगर चाहूँ तो इसको start करके मैं यहां से ले सकते इवन में यहां पे और earn points का भी option है मेरे पाग तो आप ऐसे करके VPN को यूज कर सकते हो VPN जो है वो आपका 120 days का वैलिडिटी है इस VPN का फिर menu option पे जाओगे तो यहां पे आपका profile लीडर बोर्ड इंस्टबिच प्रीमियम और पॉइंट्स आप कितने points कैसे करके और किये हो इवन इसको भी play करने से आपको फिर से देर सो point मिलेगा फिर आप reading points कर सकते हो offline region settings वगेड़ा आप change कर सकते हो notifications connectivity यह सारे चीज़ आप यहां पर check वगेड़ा कर सकते हो यहां पर देख सकते हो कि कौनसा कौनसा notification को आप on करके रखे हो आपके हिसाब से आप उसको change भी कर सकते हो even privacy का भी option है इसको भी अपने हिसाब से select कर सकते हो तो मेरे को यह application है यह काफी अच्छा लगा तो मैं फिट से और एक बाल लास दिखा देता हूं कि यहां पर जितने भी wifi आपको दिख रहा है आप यहां पर simple से show password पर click करोगे आपको password दिखाएगे copy password करोगे आपका जो wifi का setting से वहां पर जाओगा आपके phone का वहां पर ही जो wifi का यह link है यह दिखाएगा जो wifi open उसको click करोगे उसका password दिखो तो यह connect हो जाएगा दोस्तों बस यह ही है इस application का खासियत तो मैं उमीद करूँगा यह application जो आप लोगो पसंद आया आप लोग इसको use करो और जरूर से जरूर मेरे को comment करके बताओ आप लोग भी इस application को use करके कैसा लगा तब भी उसका आसबास में जितने भी wifi है वस wifi का password की भी आप इस सेम तरीके से जान सकते हो तो मैं उमीद करूँगा यह जो वीडियो यह आप लोगो के लिए बहुत ही जादा helpful बना और आप लोगों का इंटरनेट का problem हो वो शायद आप से नहीं रहेगा अगर आप लोगो वेवी question है या कुछ feedback देना है तो आप लोग जरूर से जरूर comment section को use करो और उसके साथ साथ दोस्तों हम लोगों के चैनल पर giveaway चल रहे है आप लोगो इस giveaway पर participate कर सकते हो यह वीडियो का लिक आप लोगो description और आई बटन दोनों जगा पर मिल जाएगा तो चली दोस्तों आई बाई टेक केर अच्छे से रहना ठेक से रहना